श्री कुंज बिहारी श्री हरिदास, आप सभी को रंग भरी Ekadashi, आंवल का Ekadashi, आंवला Ekadashi की ढेरों शुभकामनाएं, अनंत शुभकामनाएं। तो आज आप सभी के साथ एक वीडियो शेयर कर रही हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को अच्छा लगेगा, और अच्छा लगेगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज देख लीजिए, मैंने अपने laddu का जो श्रृंगार करा है आप सब देख रहे हैं, क्योंकि Ekadashi है तो कोशिश रहती है कि उस दिन सभी को पीले रंग के वस्त्र पहनाए जाएं, है ना। यहाँ पे तो सावरिया को आप देख लीजिए, और अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो हमारी लाली ने भी आज, सभी ने आज पीले वस्त्र पहने हैं। शॉर्ट वीडियो अपलोड हो चुका है, वो आप सबने देख ही लिया होगा। तो सबसे पहले तो ज़्यादातर जो क्वेश्चंस आते हैं उन्हीं के रिगार्डिंग मैं आज आप सभी से बात करती हूँ, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस सभी के होते हैं कि दीदी कैसे करें, है ना। तो काफ़ी भक्त ऐसे हैं जो मेरे साथ यूट्यूब चैनल पे जुड़े हुए हैं, उन्होंने मुझसे पूछा कि दीदी आप अपने जो laddu हैं, बाल राधा रानी हैं, छोटे वाले लड्डू गोपाल जी हैं, Ekadashi वाले दिन आप किस तरह से उनका दिनचर्या रखते हैं। तो दिनचर्या की वीडियो तो नहीं बना पाई क्योंकि आपको पता है अकेले भी हो जाती हूँ और नहीं हो पाता है इतना। तो मैं वर्बली आप सभी को बता देती हूँ कि जैसे कि आप सभी को पता है कि सुबह उठते हैं, प्रभु को सुबह आपने बड़े प्यार से लाड से उठाना है, ठीक है। और उठाते ही सबसे पहले आपको बोलना है श्री कुंज बिहारी श्री हरिदास। प्रभु को आपने उठाया और उसके बाद आप क्या करेंगे, उन्हें पानी पिलाएंगे, ठीक है, आचमन करेंगे। सबसे पहले आपने ईश्वर को उठाना है, अपने laddu को उठाना है और उन सभी को, जितने भी laddu की आप सेवा कर रहे हैं, उन सभी को आपने सबसे पहले आचमन करना है, ठीक है। अब क्या किया आपने, सबसे पहले उनको आचमन किया, जल पिलाया। उसके बाद देखिए, प्रभु को उठाने से पहले आप नहा लीजिएगा और मंदिर की साफ सफाई कर दीजिएगा और फिर उनको स्नान कराइएगा। कोशिश करें Ekadashi वाले दिन प्रभु को पंचामृत से स्नान कराएं। पंचामृत आप सभी को पता है, दूध, दही, शहद, तुलसी, बताशे या उसमें मिश्री डाल दीजिए, है ना, और घी डाल दीजिए। तो पंचामृत स्नान प्रभु को कराएं। और अगर पंचामृत स्नान नहीं करा रहे तो थोड़ा शुद्ध जल से उसमें थोड़े फूल डालिए, गंगा जल डाल दीजिए, प्रभु को स्नान करा दीजिए। और जैसा आप श्रृंगार करते हैं प्रभु का, जो आपको अपने प्रभु के ऊपर उनका श्रृंगार अच्छा लगता है, आप अपने प्रभु को फिर श्रृंगार कर दीजिए, ठीक है। श्रृंगार देखिए अपना सभी का अपना अपने प्रभु को जैसे आप श्रृंगार करते हैं वैसे आप अपने अपने प्रभु का सुंदर सा श्रृंगार कर दीजिए, ठीक है। और श्रृंगार करने के बाद उनको उनकी जगह पर विराजमान कर दीजिए।
फिर जब प्रभु का स्नान हो जाए तो आप अपनी जो हमारी, जैसे आज आंवल का Ekadashi, आंवला Ekadashi, आपने सुबह दिया बत्ती करनी है और कोशिश करें आंवले की पूजा ज़रूर करें। आंवले के पेड़ पे जाके कथा पढ़ लें, पूजा कर लें, है ना। और जैसे कि मैं क्या करती हूँ, मैं तो जैसे सुबह अपना दिया बत्ती होता है, आंवले की पूजा हो जाती है या जो भी Ekadashi है उस तरह से आपको उनकी पूजा करनी है। और हाँ, एक बात मैं बताना भूल गई, जब आप खुद स्नान करते हैं तो कोशिश करिए जल ना थोड़ा सा गंगा जल डाल के स्नान करें Ekadashi वाले दिन खास तौर पे, ठीक है। अब आपने क्या किया, प्रभु की जोत बत्ती हो गई, प्रभु को भोग लग गया, उन्हें जो भी आपने जो, क्योंकि मैं तो जैसे व्रत रखती हूँ तो मैं भगवान जी का भी व्रत रखती हूँ, वही फिर शाम को जब मैं थोड़ा फलाहार करती हूँ तो वही मेरे प्रभु भी फलाहार करते हैं। तो वो आपकी इच्छा है, आपने किस तरह से व्रत उठाया है, किस तरह से प्रभु को बोला है। जब आप सुबह पूजा पाठ करते हैं तो आप क्या कहते हैं, प्रभु से प्रार्थना करिए और प्रण करिए कि आपने जो आज का व्रत लिया है उसको आप किस तरह से रखना चाहते हैं, क्या आपका उद्देश्य है उसको रखने का। प्रभु के साथ बैठिए और हाथ जोड़कर उनसे इस चीज़ को वरदान ही कह लीजिए जो आपके मन में है उस विषय पे बात करिए। उसके बाद दिया बत्ती करने के बाद आप बिल्कुल जैसे व्रत होता है, आप सभी को पता है कि Ekadashi के व्रत में चावल नहीं खाते हैं, ठीक है, तो चावल आपको बिल्कुल नहीं खाने हैं। फलाहार व्रत होता है। कुछ लोग जो नहीं रख सकते व्रत पूरे दिन का, उनको नमक खाना होता है तो वो शाम को अपना आलू दही इस तरह का भी भोजन कर लेते हैं, पर जो रख सकते हैं वो कोशिश करें कि वो फल ही खाएं, ठीक है। और फिर उसके बाद मैं जो कथा करती हूँ Ekadashi की, मैं शाम के वक्त करती हूँ, पाँच बजे छः बजे शाम को कथा करती हूँ। जो भी Ekadashi होती है उनकी कथा पढ़नी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। पूजा व्रत विधि पूरे विधान से होता है। फिर उसके बाद व्रत को थोड़ा सा खोलती हूँ फलाहार से और प्रभु को भी वही भोग लगाती हूँ जो फलाहार मैं लेती हूँ। उसके बाद बात आती है पारण की। देखिए, पारण का एक समय होता है, अगले दिन हम लोग पारण करते हैं। पारण अपने श्रद्धा अनुसार कोशिश करिए मंदिर में जाके ब्राह्मणों को आप जो भी देना चाहते हैं, जैसे मैं क्या करती हूँ, आटा, चावल, चीनी, दूध, फल, दक्षिणा पंडित जी को ज़रूर देती हूँ, ठीक है। और कोई भी ज़रूरतमंद व्यक्ति होता है या ऐसा व्यक्ति होता है जिसको मुझे लगता है ज़रूरत है तो मैं उनकी भी मदद करती हूँ। और उसके बाद आपको कोशिश करिए उस दिन, अगले दिन पारण के समय आपको चावल का कुछ बनाना है, तो मैं तो क्या करती हूँ, पारण वाले दिन खीर ज़रूर बनाती हूँ। खीर से ही व्रत खोलती हूँ। और जब आप सुबह खीर बना ले, पूजा पाठ हो जाए, प्रभु को खीर से भोग लगाएं, अपने व्रत को खोलें और उसके बाद उसी भोग को आप खाएं और अपना व्रत को खोल लें, ठीक है। ये हुआ पारण। और फिर उसके बाद आप दाल चावल बना सकते हैं, खिचड़ी बना सकते हैं, जो आपको जैसे अच्छा लगे, जैसे आपकी मनो मतलब इच्छा हो उस तरह से आप कर सकते हैं। अब मेरे साथ क्या होता है कि मैं ज़्यादातर बाहर भी रहती हूँ, तो उन दिनों में क्या करती हूँ, मैं दक्षिणा मतलब पैसे उठा लेती हूँ और प्रभु के नाम से उन्हें रख देती हूँ और फिर किसी एक Ekadashi वाले दिन उसको दान कर देती हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आप Ekadashi का व्रत रख सकते हैं, बहुत आसान है, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, व्लॉग को मतलब वीडियो को पूरा देखिएगा तब आपको पता चलेगा। और बहुत से सवाल है कि माधव कितनी हाइट है, माधव की Nichawar क्या है, बहुत खूबसूरत है। ऐसे ही लाडो की, कृष्णों की और मेरे प्यारे से सावरिया की, इन सब पे भी आपको बहुत जल्दी मैं एक व्लॉग बनाऊंगी और उम्मीद करूंगी आप सभी को पसंद आएगा। हरि बोल।